हेलो एवरीवन, मैं हूं jayesh rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, हमारे चैनल पर नया सेगमेंट हमने शुरू किया है, नाम है जिसका digital learning with jayesh rajgor, और इसमें हमारी ये कोशिश रहेगी कि हम आपके स्किल्स को बढ़ा सकें, डिजिटली आपको एनहांस कर सकें। कंप्यूटर स्किल्स से रिलेटेड वीडियोस लगातार आपके लिए हम लेकर आते रहेंगे, जिसकी शुरुआत हमने पिछले वीडियो से ऑलरेडी कर दी है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने शुरुआत की माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के माइक्रोसॉफ्ट वर्ड सॉफ्टवेयर के साथ। जी हाँ, कैसे उसे शुरू करते हैं और क्या बेसिक चीजें हैं, उसका इंट्रोडक्शन हमने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के उस वीडियो में देखा। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो जरूर आई बटन पे क्लिक कीजिए या प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर आपको वो वीडियो मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप नए हैं तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। चलिए बढ़ते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन की ओर और आज होम टैब को डिटेल में जान लेते हैं। जी हां दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का होम टैब ऑप्शंस का भंडार, जिससे हम बेसिक एडिटिंग अच्छे से कर पाएंगे। तो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों, ये है हमारी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट, यानी बेसिक सा पहला इंटरफेस माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने जाना कि कैसे आप टाइपिंग करने की शुरुआत कर सकते हैं, कैसे आप सिलेक्शन कर सकते हैं। दोस्तों, ज़रूरी काम होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर एडिटिंग का आना। जी हाँ दोस्तों, टाइपिंग हम हमेशा से ही आ, कुछ भी देख करके, पढ़ करके टाइपिंग तो कर सकते हैं, और यूजुअली जैसे जैसे आप ज़्यादा कंप्यूटर यूज़ करने लगेंगे आपकी टाइपिंग स्पीड भी बढ़ जाएगी। लेकिन सबसे अहम काम होता है एडिटिंग करना, किसी भी डॉक्यूमेंट को अच्छे से प्रेजेंटेबल बनाना, फिर वो आपका बायोडेटा हो या कोई इंपॉर्टेंट ऑफिस की फाइल हो। फाइल तभी अच्छी लगती है जब वो अच्छे से फॉर्मेटेड हो, अच्छे से डिजाइंड हो, अच्छी और प्रेजेंटेबल हो। प्रिंट आउट निकालने पर उसको जो प्रेजेंटेशन होता है उसका, वो जब तक अच्छा नहीं होता तब तक लोग उसे पसंद नहीं करते, लोग उसे यूज़ नहीं करते। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप फॉर्मेटिंग के गुण सीख जाएं। आज की इस वीडियो में हम डिटेल में सीखेंगे font options. जी हाँ दोस्तों, हमारे होम टैब के अंदर, जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया कि ये जो हमारा Ribbon होता है, इस Ribbon के अंदर एक होम टैब है और ये होम टैब है ऑप्शंस का घर। Yes my dear students, options का घर। बहुत सारे ढेर सारे ऑप्शंस यहां पर छुपे हुए हैं, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों। ये होम टैब के अंदर क्लिप बोर्ड से शुरुआत होती है, फिर आते हैं हम फॉन्ट डायलॉग में, फिर पैराग्राफ, और ऐसे ही अलग-अलग ऑप्शंस यहाँ पे डिजाइन और फॉर्मेटिंग के दिए हुए हैं इस पूरे होम टैब में।
नॉर्मल तौर पर हर ऑफिस के अंदर ज्यादातर समय आपका एडिटिंग के दौरान फॉन्ट के अंदर गुजरता है, यानी होम टैब का ये फॉन्ट डायलॉग जो है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप कोई भी डॉक्यूमेंट बनाएं, कैसा भी डॉक्यूमेंट बनाएं, डॉक्यूमेंट बड़ा हो छोटा हो, इस फॉन्ट डायलॉग को आप हमेशा ही यूज करने वाले हैं। तो आज बिना स्किप किए हर एक ऑप्शन को डिटेल में जानते हैं। सबसे पहले मैं यहां पर कुछ टेक्स्ट लिखता हूं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहां पर लिखता हूं digital learning. Yes my dear students, इसी टेक्स्ट के साथ हम खेलेंगे, इसी टेक्स्ट को थोड़ा सा एडिट करेंगे। सबसे पहले कुछ बेसिक ऑप्शंस जो मैं ऑलरेडी आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूं, सिलेक्ट कर लेते हैं पहले से। जी हाँ, सिलेक्ट करने के बाद यहां पर B for bold, I for italic और यू फॉर अंडरलाइन, ये तीन जड़ी बूटी इंपॉर्टेंट ऑप्शंस जो आप सभी को पता है। बी से बोल्ड यानी टेक्स्ट को डार्क करने के लिए, आई से इटैलिक टेक्स्ट को थोड़ा सा स्लैंट करने के लिए, और you for underline जो हमारा टेक्स्ट है उसे नीचे एक डैश यानी एक अंडरलाइन देने के लिए। तो ये बी, आई और यू, ये तो एकदम बेसिक टॉपिक है, ये पिछले वीडियो में भी हमने देख लिया था। उसके बाद दोस्तों यहां पर आते हैं हैंडराइटिंग स्टाइल्स पर। ढेर सारे फॉन्ट्स जो हैं माइक्रोसॉफ्ट हमें प्रोवाइड तो करता ही है। बेसिक तौर पर आमतौर पर कैलिब्री नाम का फॉन्ट जो है अक्सर बाय डिफॉल्ट दिखाई देता है। आप बहुत सारे दूसरे फॉन्ट्स भी इंस्टॉल करके चला सकते हैं अपने कंप्यूटर में, अपने डॉक्यूमेंटेशन में, लेकिन ज़्यादातर फॉर्मल लेटर्स वगैरह में टाइम्स न्यू रोमन और एरियल के फॉन्ट्स यूज होते हैं। जी हाँ, आप यहाँ पर टाइप करेंगे ना एरियल, तो इधर बहुत सारे फॉन्ट्स आपको एरियल के नजर आएंगे। एरियल यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। जी हाँ, ऐसे कई फॉन्ट्स जैसे जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो वैसे आपको नजर आ जाएंगे। जी हाँ, आप एक्स्ट्रा फॉन्ट्स भी डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं, उसका एक अलग तरीका होता है, आगे जाकर मैं आपको वो भी बताऊंगा। लेकिन आपके कंप्यूटर में बाय डिफॉल्ट भी बहुत सारे फॉन्ट्स होते हैं। देखिए ढेर सारे फॉन्ट्स होते हैं, इनमें से जो आपको ठीक लगे वो फॉन्ट आप अपने फाइल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ज़्यादातर एरियल, टाइम्स न्यू रोमन जैसे फॉन्ट्स यूज होते हैं। चलिए हम उनमें से एक ले लेते हैं। इसके अलावा दोस्तों उसके ही बगल में आपको ये ऑप्शन मिलेगा साइज इंक्रीज डिक्रीज करने का। इधर आ, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, आप साइज जो है इंक्रीज डिक्रीज यहाँ से कर सकते हैं। फॉन्ट की साइज को बड़ा करना है आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। दोस्तों इसके ही बाजू में ऑप्शन है ग्रो फॉन्ट और श्रिंक फॉन्ट का, यानी increase font size, once again size को बढ़ाना है और साइज को कम करना है तो इधर एक ऑप्शन दिया हुआ है। तो ये ऑप्शंस हमने अभी अभी देख लिए हैं। इसके अलावा दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि आपको कोई पर्टिकुलर वर्ड या टेक्स्ट को स्ट्राइक ऑफ करना है, आप दिखाना चाहते हैं कि भैया ये गलत वर्ड है, तो आप उसे सिलेक्ट करके यहां पर स्ट्राइक थ्रू बटन का इस्तेमाल करते हुए, ऑप्शन का इस्तेमाल करते हुए एक क्रॉस लाइन जो है वो अपने टेक्स्ट पर डाल सकते हैं। यस, स्ट्राइक थ्रू।
इससे क्या हुआ, तो इससे हमने जो टेक्स्ट सिलेक्ट किया था उसके ऊपर एक स्ट्राइक आ गई। अब आप सोचेंगे सर इसका क्या काम है, तो कई अलग-अलग लेटर्स के अंदर ऐसे आप अच्छे से प्रेजेंटेशन के लिए इन चीज़ों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे पहले का पर्टिकुलर प्रोडक्ट का प्राइस आपको दिखाना है, डेढ़ सौ रुपये था, अब उसका प्राइस घट करके सौ रुपए कंपनी कर रही है, तो अपने प्रेजेंटेशन में कंपनी पिछले प्राइस को भी दिखा करके उसे स्ट्राइक ऑफ करके अब नया प्राइस ये है ऐसा दिखा सकती है। तो ऐसे अलग-अलग इस्तेमाल अपने-अपने तरीके से ऑप्शंस के हम कर सकते हैं। कोई स्पेसिफिक ऑप्शन कहां काम आएगा ये आप कभी नहीं बता सकते, लेकिन अपनी जरूरत के हिसाब से आप इन्हें जरूर यूज कर सकते हैं। तो यहां पर हमने एक और ऑप्शन देख लिया, छोटा सा नाम है इसका स्ट्राइक थ्रू। सिलेक्ट कीजिए और इस बटन पे क्लिक कर दीजिए, स्ट्राइक थ्रू हो जाएगा। इसी बटन पे वापस से क्लिक करेंगे तो ये निकल भी जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। दोस्तों अब कई बार ऐसा भी होता है कि आपको टेक्स्ट को जब लिखते समय आपको उसे और डिटेल में अच्छे से प्रेजेंट करना होता है। जैसे सपोज आप डेट ऑफ बर्थ लिखते हैं, जैसे यहां पर मैंने लिखा ट्वेंटी सेकेंड मार्च, ये मेरा बर्थ डेट है। तो अब ये जो टेक्स्ट है दोस्तों ट्वेंटी सेकेंड मार्च, इसके अंदर ये जो एन और डी है ये तो यहां शोभा नहीं दे रहा है, इसे तो ऊपर होना चाहिए था। तो ऐसे में जब आप पर्टिकुलर टेक्स्ट को लाइन के नॉर्मल लाइन के ऊपर या नॉर्मल लाइन के नीचे लिखना चाहते हैं तो आप दो ऑप्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं जो फॉन्ट टैब में यहां पर दिए हुए हैं। ऑप्शंस के नाम हैं सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट। जी हां दोस्तों, ये आपको यहां पर नजर आएगा सबस्क्रिप्ट यानी नीचे, सुपर मतलब ऊपर। जी हां, सबस्क्रिप्ट यानी नीचे, सुपर मतलब ऊपर। तो मैं आपको ये करके दिखाता हूं। यहां पर है, हमें चाहिए सुपरस्क्रिप्ट, तो मैं इस पे क्लिक करूंगा तो ये एनडी जो है नॉर्मल लाइन के ऊपर चला गया है। समझ में आ रहा है ना? तो इस प्रकार दोस्तों अगर आपको अपने लेटर के अंदर या किसी भी फॉर्मल लेटर में आपको डेट जैसी चीजें लिखनी है, अच्छे से लिखनी है, तो आप डेट को अच्छे से प्रेजेंट करने के लिए सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहां पर हमने सुपरस्क्रिप्ट का इस्तेमाल किया। कई आप, कई बार आप इक्वेशन वगैरह लिख रहे हैं, जैसे एच टू एस ओ फोर आपको लिखना है, एच टू एस ओ फोर। अब ये एच टू एस ओ फोर के अंदर दोस्तों ये एच टू तो नीचे आएगा टू, तो इसको सिलेक्ट कीजिए। याद रखिए सब मतलब नीचे, सुपर मतलब ऊपर। तो मैं यहां पर सबस्क्रिप्ट का इस्तेमाल करूंगा तो ये जो है टेक्स्ट नीचे आ जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों अलग-अलग ऑप्शंस हैं जिनके अलग-अलग इस्तेमाल हैं। आप जब एक्चुअल प्रैक्टिकल काम करेंगे तो इन चीजों की आपको अहमियत समझ में आएगी। फिलहाल ऑप्शंस को सीखने पर ज्यादा जोर दीजिए, नोट्स बनाते हुए चलिए ताकि हर ऑप्शन आपको हमेशा याद रहे। कंप्यूटर सीखना, सीखना ये एक प्रोग्रेसिव चीज है दोस्तों। ये स्विमिंग जैसे आपने सीखा होगा या साइकिलिंग आपने सीखी होगी कभी अगर, तो एक बार आप सीखते हैं लेकिन वो हमेशा याद रहता है। उसी प्रकार आपको कंप्यूटर सीखना है ताकि भले ही आज इसको आप उतना डिटेल में उपयोग ना करें, लेकिन आगे जाकर के ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहे। तो नोट्स बना करके जब आप डिटेल में सीखेंगे तो आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा।
तो यहाँ दोस्तों हमने फिर एक बार कुछ और ऑप्शन सीख लिए हैं। मैं फिर से एक बार दोहरा दूं, बी फॉर बोल्ड, डार्क करने के लिए टेक्स्ट को, आई फॉर इटैलिक, टेक्स्ट को थोड़ा सा स्लैंट करने के लिए, यू से अंडरलाइन, एक नीचे टेक्स्ट के लाइन डालने के लिए, स्ट्राइक थ्रू हमने देखा कैंसलेशन मार्क करने के लिए, सबस्क्रिप्ट यानी टेक्स्ट को नीचे और सुपरस्क्रिप्ट यानी ऊपर लाने के लिए। तो इस प्रकार हमने कुछ और ऑप्शंस देख लिए। अब देखते हैं कुछ अलग ऑप्शंस। आप टेक्स्ट को डेकोरेटिव वे में अगर प्रेजेंट कर रहा है तो डेकोरेटिव वे में, स्टाइलिश वे में अगर प्रेजेंट करना है टेक्स्ट को, तो टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और यहां पर हम पहुंच जाएंगे। ऑप्शन का नाम है टेक्स्ट इफेक्ट्स एंड टाइपोग्राफी। जी जी हाँ, ये टेक्स्ट इफेक्ट और टाइपोग्राफी के अंदर माइक्रोसॉफ्ट ने कुछ रेडीमेड इफेक्ट्स के साथ टेक्स्ट को दिया हुआ है। इनके ऊपर आप जैसे जैसे कर्सर मूव करेंगे, माउस मूव करेंगे ना, तो आपको प्रीव्यू भी बाजू में वो दिखाते रहेगा। सपोज मुझे ये वाला चाहिए तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा और यहां पर वो आउटपुट मुझे नजर आ जाएगा। दोस्तों इसमें खेलने के लिए बहुत कुछ है। जी हाँ, मैंने तो आपको सिर्फ एक पर क्लिक करके दिखाया है, आपको मैं होमवर्क के तौर पर दे रहा हूं बहुत सारे ऑप्शंस खेलने के लिए। आप यहां पर आउटलाइन सिलेक्ट कर सकते हैं, उसके कलर्स आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मुझे सपोज यहां पर रेड आउटलाइन चाहिए तो मैं रेड कलर पे क्लिक करूंगा तो उसको रेड आउटलाइन भी आ जाएगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों चीजें आप समझ पा रहे होंगे कि किस तरह से आप एक एक ऑप्शन के अंदर डिटेल में जाकर के चीजें देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको ये कलर जो है इतने में संतोष नहीं हो रहा, आपको और अच्छा कोई कलर चाहिए तो आप यहाँ पे मोर कलर में जा सकते हैं। यहाँ पर आप खुद के कलर चुन सकते हैं। इधर से आपको लगता है कि यार ये तो कलर एकदम बे, बेकार है, ये तो इतना इतना कुछ खास नहीं है, तो आप कस्टम में जा सकते हैं। यहाँ पे खुद आप कलर अपना बना सकते हैं। जैसे आप कर्सर मूव करेंगे इधर वैसा कलर बन जाएगा और ओके करने पर वैसा कलर जो है वो यहाँ पर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये छोटी छोटी बातें जो हैं आपके समझ में आ रही होंगी। मैं इसको बड़ा करके आपको दिखाता हूं तो आपको पता चले कि भैया इफेक्ट आया भी है या नहीं। तो आप जब इसको बड़ा करेंगे तो आपको वो आउटलाइन कलर नजर आएगा। तो बारीकी से आप इसे देख करके समझ सकते हैं कैसा कलर आया हुआ है। दोस्तों इसी प्रकार अलग अलग ऑप्शंस जो फॉन्ट डायलॉग में हैं इनका अपना इस्तेमाल है। जैसे यहां पर ये है भैया text highlight colour. Yes my dear students, text highlight colour यानी जो हमने लिखा है ना, उस लिखे हुए के पीछे अगर एक हाईलाइटिंग मार्क डालना है तो वो कैसे डालेंगे। सिलेक्ट कीजिए टेक्स्ट को और सिलेक्ट करके आप यहां पर पहुंच जाइए, इस एरो पे क्लिक कीजिए और फिर कलर सिलेक्ट कर लीजिए। जो भी आप कलर सिलेक्ट करेंगे वो टेक्स्ट के पीछे आ जाएगा। यस, इसे कहते हैं टेक्स्ट हाईलाइटिंग। इससे आप बहुत सारे बड़े से डॉक्यूमेंट में कुछ इंपॉर्टेंट बात को हाईलाइट करना चाहते हैं अपने लेटर के अंदर, कोई सब्जेक्ट वगैरह है, कोई मुद्दा अलग से आपको हाईलाइट करना है ताकि लोग उस पर पहले ध्यान रखें, उसको पहले पढ़ें, तो ऐसे में आप हाईलाइट कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा यूज होता है ये ऑप्शन।
इसको अगर निकालना है तो फिर एक बार सेम प्रोसीजर है, आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। सिलेक्ट करके आपको इसी एरो पर जाना होगा और यहाँ पर नो कलर पे आप क्लिक करेंगे तो वो हाईलाइट कलर रिमूव हो जाएगा। तो इस प्रकार आप अप्लाई भी कर सकते हैं, अगर आपको रिमूव करना है तो रिमूव भी कर सकते हैं। सिमिलरली जो बेसिक कलर्स होते हैं वो अगर आपको टेक्स्ट को देने हैं तो आप सिलेक्ट कीजिए। यहां से तो हमने आपको खेलने के लिए बहुत सारी चीजें दिखा दी, टेक्स्ट इफेक्ट्स एंड टाइपोग्राफी। अगर आपको बेसिक टेक्स्ट कलर यूज करना है तो यहां पर अगला ऑप्शन है फॉन्ट कलर नाम का। इधर से आप फॉन्ट को कलर दे सकते हैं, ये बेसिक कलर होता है। इधर से फॉन्ट को आप बेसिक कलर दे करके आगे बढ़ सकते हैं। तो ये बेसिक कलर के लिए फॉन्ट कलर यूज कीजिए। थोड़ा अच्छा स्टाइलिंग करना है तो टेक्स्ट को इफेक्ट दे सकते हैं टाइपोग्राफी के माध्यम से। तो उम्मीद करता हूं ये सारे ऑप्शंस भी आप समझ पा रहे होंगे। हर एक ऑप्शन के ऊपर जब आप माउस लेकर जाएंगे ना तो उसके बारे में एक छोटा सा प्रीव्यू वहां पर आता है, वो लिख करके ले लीजिए ताकि आपका नोट्स भी बन जाए अच्छे से ईजिली और आपको वो हमेशा याद भी रहे। दोस्तों बढ़ते हैं अगले इंपॉर्टेंट ऑप्शन की ओर। मैं यहाँ पे कुछ और टेक्स्ट भी लिख देता हूँ। सपोज मैं यहाँ पर लिखता हूँ दोस्तों Jayesh Rajgor,
Digital learning with Jayesh Rajgor.
जी हाँ, यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ वेलकम टू DIGITAL LEARNING. अब भैया लिखते लिखते ये क्या हो गया, लिखते लिखते मैंने सब कुछ स्मॉल लेटर्स में लिख दिया। अब वापस से तो इसको लिख कर लिखते नहीं बैठूंगा कैपिटल करने के लिए। तो यहां पर वर्ड ने ऐसी ही गलतियों को छुपाने के लिए हमारे पास एक ऑप्शन दिया हुआ है, नाम है इसका चेंज केस। जी हाँ दोस्तों, चेंज केस ये एक ऐसा ऑप्शन है वर्ड में जिसके जरिए आप capital letter, small letter, sentence case जैसे अलग-अलग ऑप्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे अभी मैंने ये सारा जो है वो स्मॉल लेटर्स में लिख दिया है, स्मॉल लेटर्स में। मैं चाहता हूं कि भैया ये स्मॉल लेटर्स यानी ये जो डब्ल्यू छोटे में लिखा हुआ है ये बड़ा हो, कैपिटल में हो जाए। इसको मैं चेंज करना चाहता हूं तो सबसे पहले मैं इसे सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं यहां पर फॉन्ट डायलॉग में आ जाऊंगा। आप जरा ध्यान से देखिएगा इस ऑप्शन को, बहुत काम का ऑप्शन है। यहां पर फॉन्ट डायलॉग में इधर ये ऑप्शन मिलेगा आपको चेंज केस नाम का। इसके एरो पे आपको क्लिक करना है और यहां पर आपको दिखाई देगा upper case, lower case, sentence case वगैरह वगैरह। तो आपको जो भी केस चाहिए वो आप यहां से चुनेंगे और वो वैसा हो जाएगा। जैसे मैं अभी यहां पर अपर केस पे क्लिक करता हूं तो everything has become capital letters. आप देखिए इफेक्ट तुरंत से आ गया है, पूरा जो था टेक्स्ट वो कैपिटल लेटर्स में कन्वर्ट हो चुका है। सिमिलरली अगर आप चाहते हैं कि भैया नहीं ये तो स्मॉल केस में ही चाहिए था, तो यहां पे आप लोअर केस में क्लिक कर दीजिए, everything will be back to lower case. इसके अलावा कई बार आजकल जो है मॉडर्न डे में आप हर वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल चाहते हैं, तो ऐसे में you can select कैपिटलाइज ईच वर्ड ऑप्शन, ये जो ऑप्शन है ये भी काम का है। कैपिटलाइज ईच वर्ड से आप देखिए वेलकम का डब्ल्यू कैपिटल हो गया, टू का टी कैपिटल, डिजिटल का डी कैपिटल, लर्निंग का एल कैपिटल, यानी हर एक शब्द का पहला लेटर जो है कैपिटल हो गया। तो ये भी आप यहां से कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि नहीं भैया प्रॉपर इंग्लिश होनी चाहिए, एकदम परफेक्ट होना चाहिए, सेंटेंस केस आप चुन सकते हैं। इस केस में सेंटेंस केस में जो पहला अक्षर होता है वो कैपिटल होता है, वेलकम का डब्ल्यू कैपिटल है, बाकी सारे जो हैं लेटर्स वो स्मॉल लेटर्स ही हैं। तो ये हो गई प्रॉपर इंग्लिश। तो इस प्रकार से दोस्तों एक और महत्वपूर्ण ऑप्शन यहां पर हमने सीख लिया है, नाम है इसका चेंज केस। तो इस प्रकार अलग-अलग फॉर्मेटिंग के लिए आप इस फॉन्ट डायलॉग बॉक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने सारे ऑप्शंस फॉन्ट डायलॉग के देख लिए हैं, बोल्ड, बी से, आई से इटैलिक, यू से अंडरलाइन, इसके शॉर्टकट्स भी यहां पर दिए हुए हैं। मैं शॉर्टकट्स के लिए अलग से एक वीडियो भी जरूर बना दूंगा। फिलहाल आप चीजों को नोट डाउन करते रहिए और अलग-अलग ऑप्शंस सीखते रहिए। स्ट्राइक थ्रू हमने देखा, एक कैंसिलेशन मार्क के लिए, सबस्क्रिप्ट मतलब नीचे, सुपर मतलब ऊपर। इसके अलावा कुछ टेक्स्ट इफेक्ट्स देखे हैं दोस्तों, यहां पर हाईलाइट कलर देख लिया, यहां पर टेक्स्ट कलर नॉर्मल सा कलर देख लिया। फिर हमने यहां पर चेंज केस देखा है, जिससे हम अलग-अलग सेंटेंस को जो है लोअर केस, अपर केस वगैरह में बना सकते हैं। यहाँ पर ग्रो फॉन्ट साइज और decrease font size, increase font size है, इधर से भी फॉन्ट का साइज इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। और यहाँ पर हैंडराइटिंग स्टाइल यानी फॉन्ट का ऑप्शन दिया हुआ है। दोस्तों आखिरी ऑप्शन देख लेते हैं, वो ऑप्शन है यहाँ पर, इसे कहते हैं क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग। जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों, डॉक्यूमेंट के अंदर मैंने बहुत सारा कलर ताम झाम डाल दिया है। ऐसा कई बार होता है, बहुत ज्यादा क्रिएटिव फूट फूट कर क्रिएटिविटी बाहर निकलती होती है, तो क्रिएटिविटी बहुत होने पर हम बहुत ज्यादा कलर वलर दे देते हैं, फिर बाद में ऐसा लगता है कि ये नहीं यार, ये तो ज्यादा ही हो गया, I should go back to normal, जैसा लिखा था ना वैसा ही वापस चाहिए, बाद में देखूंगा फॉर्मेटिंग के बारे में, बाद में सोचूंगा। तो ऐसे में आपने जो भी किया है उसे सिलेक्ट कर लीजिए और सीधा क्लिक कर दीजिए इस ऑप्शन पर। इस ऑप्शन का नाम है क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग, यानी जैसे ही आप इस बटन पे क्लिक करेंगे जो भी आपने अप्लाई किया है वो सब नॉर्मल पे कन्वर्ट हो जाएगा और सारी फॉर्मेटिंग जो है वो चली जाएगी। आप वापस से बेसिक पर आ गए, वापस से नॉर्मल पर आ गए। इसे कहते हैं क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने पूरे फॉन्ट बॉक्स को जान लिया है। जी हाँ, होम टैब के अंदर ये फॉन्ट का फॉर्मेटिंग का जितने भी ऑप्शंस थे सभी हमने जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं आप सबको नोट डाउन करेंगे। अगले लेक्चर में हम पैराग्राफ के ऑप्शंस को जानेंगे जो कि बहुत महत्वपूर्ण है प्रॉपर अलाइनमेंट करने के लिए। तो बने रहिएगा हमारे चैनल पर, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक करके अपना प्यार बरकरार रखिएगा। हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.